इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनस में भारी गिरावट हो रखी है तो अब तक आपको पता चलगया होगा क्यों भारी गिरावट रखी है तो जादा कुछ मैं नहीं इस बारे में डिसकर्स करूंगा चैनल को सबस्क्राइब करूंगा अभी की भाई loss book करना है क्या नहीं करना है काफी बहेंकर गिरावट हो रखी है और इसके अलाबा telegram channel join कर सकते हैं free of cost है बहाँ पर हम discussion करते रहते हैं विप्रो discuss किया था recently आपने देखा होगा काफी तेजी विप्रो माई थी 630 चालिज कर पर discuss किया था telegram group में तो बहाँ से उसे join कर सकते हैं free of cost है मिल जाएगी comment box में pin comment मिल जाएगा बाग की description में जाके कर सकते हो तो इस्टेक इसमें sell किया था इनके promoter ने और खरीदा किस ने था इसने था Adaya और Blackstone अक्वार इस्टेक इंडिया Bulls Housing Finance तो जो भी थी इन्होंने खरीदा था आप कोई बेचेगा तो कोई तो खरीदेगा ठीक है तो इन्हें तो वही कुछ अच्छा लग रहा होगा कि आगे आने वाले future में कुछ अच्छा करेंगे तब इन्होंने खरीदा है ठीक है जो भी है इससे पहले एक और खबर बता दूँ आपको थोड़े दिनों पहले की बात है कि साइध डील हुई थी PNV Housing Finance में उसमें काल गुरूप ने खरीदा था साइध दो-तीन-तीन महिने का असपास हो गया उसके बाद PNV Housing Finance रोकेट हो गया था फिर बाद में कुछ और खबरे आई फिर बस में गिरावट आ गई तो ये चीजें आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कब क्या होगा तो मैंने बस एक डील के बारे में आपको बताया था कि ऐसा हो सकता है में भी क्या पता इसमें भी वैसा सच टाइप सब हो जाए ठीक है अब ये बेंच आ था ये तो आपको पता ही चल गया है इन्होंने इस टेक बेंच दिया था समीर गहलोत ने उसके बाद अभी रिसेंटली इन्होंने बोर्ड से भी रिजायन दे दिया है यहांसे भी तो ठीक है अब जो होना था वो खबरे हो गई इसके लावब मार्केट में ही भारी गिरावट हो रखी थी तो फिर यह काहां से बचने वाला थोड़ी सी खबरे बाद सब भारी गिरावट हो रखी थी इसमें अगेन बात कर लेते हैं अब चार्ट पर टेक्निकली देख लेते हैं टेक्निकली परसनली मुझसे पूँच होगे तो इंडिया बुल हाउसिंग भाने से सालों साल डाउन ट्रेंड में चला यह पहले आट-सो-्दो-लॉपे के आसपास हुआ करता था wow अब काफी दिनों से टाउं ट्रेंड में है और अगर आप पले करना चाते हो रिस्क लेके तो आप पले कर सकते हो दो थो, दस दोसो के आसपास मतलब यहां के आसपास पले कर सकते हो एक डिप लगा सकते हो अगर पिले करना चाहते हो बैसे तो मुझे इस सेक्टर में मैं लीडर के साथ जाता हूँ HDFC हाउसिंग फैनेंस HDFC हाउसिंग फैनेंस लिम्टेट तो HDFC लिम्टेट के साथ ही जाता हूँ मैं काफी पसंद है उसे हमने 1500-1600 या 1800-1500 ऐसे डिसकास किया था अगर आप रिसकी बैट लेना चाहते हो तो आप कर सकते हो मैंने लेवल्स बता दी है बाकी ऐसा नहीं कि उपर खरीद लिया तो लॉस्बुक करने लॉस्बुक मत करना क्योंकि हो सकता है कमपनी अच्छा परफर्म करने लगा री रेटिंग हो रखी कमपनी में अभी काफी सारी नहीं नहीं चीज़े हो सकती है आप जो नया गुरूप जिन्हों ने अपना इस्टेक लिया है कुछ तो बहां से भी चीज़े पोजिटिव हो सकती है तो अगेन अगर अच्छा करने लगेगा कि कमपनी तो अगेन हो सकता है अपने पुराने लेवल 800 के आसवास पहुचने की कोशिस करे तो आपके पास रिस्क भी है रिवाड भी है तो ये दोनों चीज़े सोच के रख सकते हो अगर रिस्की बैट करना चाहते हो तो आप इसमें एंट्री ले सकते हो लेवल मैंने बता दिये है बाकी आपकी मर्जी है और आपका पैसा है और अपने फैने से डवाइजर पूछ सकते हो अपना विव बना सकते हो सुननी सब की है